कर रहे हैं मंडी हाउस जिस तरीके से भी एक हपते से भारत बंद की बात चल रही थी तो उसी साथ से उसे प्रक्षन आप क्या कहना चाहिए कि जो आज का प्रतर्शन है हमारा ये भारत बंद का एरान देश भर के सभी पहुजन संगठन जो हैं और कई राजनितिक पार्टियां उन सब ने मिलकर किया और इसका एक बहुत वैलिड कारण जिसकी वज़े से किया है पिछले पांस साल में आप सब देख चुके हैं कि किस तरह से दलिश समाज पर मुस्लिम समाज पर बहुदर समाज पर जिस तरह से लगाता रत्याचार हुए हैं और उनके सारे अधिकारों को उचलकर रख दिया इस 56 चौकिदार की सरकार में तो उसके भिरोध में ये आज का हमारा भारत बंद है एक और इसमें में कारण है अभ करने का अधेश आया है अगर देश के सबसे बड़ी अधालत की इतने सवेदन हीन हो सकती है तो फिर कोई न्याय के लिए कहा जाएगा इसलिए कि सरकार को चेताने के लिए इसे चेतावनी देने के लिए कि अपना तोड़ तरीका बदले नहीं तो हम पूरी तरह से ये बद पी सरकार का मतलब है RSS और RSS का जो एजेंडा है वो साहब है कि यहां पर दलित को मुस्लिम को अनुसुची जाती जन जाती आदिवासी इन सब को इनके सारे अधिकारों से बंचित किया जाए जो पुझे बाबासाब डॉक्टर मेटकर की वज़े से समिधान के माद्दम से अधिकार मिले हमें और उसके बाद इस समाज ने थोड़ा सास रहना शुरू किया समान से जीना शुरू किया वो उन्हें हजम नहीं है और वही माद्दम स्विति की ववस्टा जो है जिसमें उपर व्यक्ता सबसे उपर ब्रहमन है और उसके नीचे छत्री है फिर वैश्च कर रहे हैं सर्फ बीजेपी सरकार ने जीतने से पहले बताया था कि हम गरीबों को आरक्षड देंगे और भी काफी चलिए काफी सर्टें बताई थी तो उसको प्लक्त में आप क्या कहना चाहते हैं प्लक्त में सीधा है कि जो कुछ बताया कोई भी उन्हों ने अपना जो मैनिफेस्टों उसके एक भी बात लागू की और दुर्भा के इस देश का 56 चौकीदार सुभह जिस समय उतता है और शाम को जिस समय तक सोता है जूट के अलाबे कुछ नहीं बोलता एक ऐसा प्रधा जो जवान हैं उनकी लाशों पर राजनीती कर रहा है यह बहुत बड़ा दुर्भाग यह हमारे देश का और इसलिए पूरे बहुजन ने इस देश के लोगों ने से यह तैकिया है कि इस 2019 के चुना में इस चौकीदार एंड कंपनी की जो सरकार है इसको परखास करके रहें करेंगे इसको बेदा करेंगे सत्ता में आने नहीं देगे जिस तरीके से सर अभी दो मेंने रह गए हैं चुनाओं के लिए और अभी प्यागराज में बीजेपी बोडी जी ने अभी पेर्द होई ते उससे आप क्या कहना चाते हैं नहीं वह सिर्फ नटंग की है अगर वो पेर्द होने की बात कर रहा है हर रोज यहां पर हमारे जो हमारे जो वो है वालमिकी समाथ के लोग सभाई करमचारी हैं वो हर दिन में होल में मरते हैं अभी आपने देखा कि तीन दिन पहले बनारेस में तीन लोग मर गए उससे पहले बॉम्बे में मर गए हर दिन मर रहे ह तो उनकी दशा सुधार नी है ये पैर्द होने का नाटक जो और वैसे भी जो सुनने में आ रहा है में सोचल मीडिया में जिनके पैर्द हुए गए गए वो तो पंड़ती हैं उनका नाम इस सरते के रखा ये जो मैं बताओ नहीं ये जो चौकीडार है जो देश को गुमराय क करते हुए मर जाते हैं उनके लिए जो बाकी और मैं उस्था है उनको प्रंपर मुआवजे की विवस्ता उनकी हरकी विवस्ता सुन्के बच्छों की सिख्छा के वहस्ता है ये करें ये पै रधाने की नोटम की बंद करा हम सब सामझ गए हैं ऐसा नहीं है कि हम आख मीच के बैटें जानते नहीं यह सारी की सारी चाहिए